Hello guys, welcome to University Update. यहाँ मिलेगी आपको ड्यू के हर कोने कोने की अपडेट। तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर अपडेट आपको टाइमली मिल सके guys. So finally guys, Delhi University में जैसा मैंने बोला था एक राउंड और आएगा एंड फाइनली वो राउंड आउट हो गया है। बट डिफरेंस ये है कि वो स्पॉट राउंड नहीं है, मॉपअप राउंड है। तो गाइस मॉपअप राउंड एक अलग सिस्टम होता है, इसमें सीट लुटाई जाती है ड्यू के द्वारा। सीट ऐसे लुटाई जाएगी कि आप ले लो भाई ले लो, बट because इसमें उनको सीट भरनी है, उनको भरने से मतलब है, और इसमें आपको सीट मिलने के बहुत ज़्यादा हाई चांसेस रहते हैं, high chances to get a seat in Delhi University. Mop up round ये राउंड होता है, लास्ट ईयर भी आपने सुना तो होगा मॉपअप राउंड के बारे में। मुझे एक्सपेक्टेड नहीं था कि इतनी जल्दी रिलीज़ हो जाएगा, बट अब ये फाइनली लास्ट ही राउंड होगा, इसके बाद कोई और राउंड नहीं आने वाला, तो लास्ट अपॉर्चुनिटी होगी आपके लिए। तो गाइज मॉपअप राउंड की सारी अपडेट्स मेरे चैनल पे मिलेगी, Subscribe कर लेना because बहुत इंपॉर्टेंट है। नहीं Subscribe करोगे अपडेट नहीं मिलेगी, आप किसी कॉलेज में नहीं जा पाओगे अब करने के लिए। तो गाइज बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले मैं आपको दिल्ली University की वेबसाइट पे ले चलना चाहता हूँ। देखो गाइज दिल्ली University की वेबसाइट पे यहाँ पे यूजी के अंडर ये मॉपअप राउंड की तीन चीज़ें आई हैं। लिंक, एक तो रजिस्टर रजिस्ट्रेशन लिंक आई है मॉपअप राउंड की, और एक वेकेंट सीट मैट्रिक्स आई है, और प्रेस रिलीज़ आया है ये, ठीक है। प्रेस रिलीज़ पे पहले देख लेते हैं, सारे रूल्स एंड रेगुलेशन बता देता हूँ आपको मॉपअप राउंड पे। देखो गाइस, मॉपअप राउंड एक ऐसा राउंड होता है जिसमें कॉलेज दिल्ली University ना अपनी सीट्स को भरना चाहता है बहुत जल्दी जल्दी, ठीक है। इसमें ऐसा वो इसलिए करता है because इसके पास बहुत सारी कम सीट्स रहती हैं, बहुत कम सीट्स होती हैं, तो यहाँ पे आपको सीट्स मिलने के चांसेस बहुत हाई रहेंगे। बट यहाँ पे कोई प्रेफरेंस शीट नहीं बनानी होती, मॉपअप राउंड में कोई प्रेफरेंस शीट का सीन नहीं होता। अब सारे रूल्स हम पढ़ लेते हैं, और मॉपअप राउंड की सारी अपडेट्स लेने के लिए चैनल को Subscribe रखना, because her college की अलग अलग लिस्ट निकलती है, तो वो लिस्ट की अपडेट लेने के लिए, वो सारी चीज़ें पता करने के लिए चैनल को Subscribe करना पड़ेगा, because आपको पता ही नहीं चलेगा इस कॉलेज की लिस्ट निकल गई, इस कॉलेज की लिस्ट निकल गई, पता ही नहीं चलेगा। तो सारा Subscribe करके रखना। तो सबसे पहला रूल हम पढ़ते हैं, the university has decided to hold a mop up round for admitting the candidate in certain shortlisted colleges and program only. The first rule पढ़ते हैं हम, ठीक है। The university will display the vacant seat of shortlisted colleges and program for which mop-up round is, uh, is valid on the admission website. ठीक है, ये एक निकाला है इन्होंने जहाँ पे कुछ सीट्स और कॉलेजेस शॉर्टलिस्ट हुए हैं जिनको मॉपअप राउंड में पार्ट ले सकते हो आप। Admission in the mop up round will be done on the basis of merit score of qualifying exam based on program specific eligibility stated in Bulletin of Information 2024।
तो गाइस जो भी एग्ज़ाम हुआ था, लाइक सी एस एस का एग्ज़ाम हुआ था ना, सी यू ई टी का, उसके बेसिस पे हो सकता है, और शायद ये ट्वेल्थ के बेसिस पे भी कर सकते हैं, because इन लोगों ने क्लियर नहीं बताया अभी यहाँ पे, ठीक है। लेकिन इन लोगों ने प्रोग्राम मैनेजर बी ओ आई में बोला है ना, तो बी ओ आई का मतलब है सिंपल वही वाला, क्या नाम है, सी यू ई टी के बेसिस पे रखेंगे। Candidate who are not admitted to any program or of, of any college to of the university on the date of announcement this notice wish to take admission in any college and blah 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 blah। ये मतलब लाइक अगर आपका कहीं एडमिशन नहीं हुआ है तो गाइज आप यहाँ पे एडमिशन ले सकते हो, इसमें आप एलिजिबल हो, ठीक है। ये चीज़ इन लोगों ने इसमें बताई है। और guys candidate who have already registered on C S A S portal, जो कैंडिडेट ऑलरेडी रजिस्टर्ड थे सी एस एस पोर्टल पे, ठीक है ना गाइस, और will have not to pay, मतलब जो सी एस एस पोर्टल पे पहले से रजिस्टर्ड था, मतलब ये वाले पोर्टल पे देखो कहाँ गया सी एस एस का रजिस्ट्रेशन लिंक कहाँ गया यार, इन लोगों ने हटा दिया क्या, ये रहा। ये वाले पोर्टल पे जो बच्चे पहले रजिस्टर्ड थे ना, ये वाले पोर्टल पे जो बच्चे पहले से रजिस्टर्ड थे उनको पैसे नहीं देने पड़ेंगे कोई भी रजिस्ट्रेशन। लेकिन जो बच्चे अभी फ्री मतलब नए रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं उनको इतने पैसे देने पड़ेंगे, 250 और 100 रुपये। मतलब इसका मतलब अभी तक दिल्ली यूनिवर्सिटी में जिन्होंने एडमिशन में पार्ट ही नहीं लिया था वो भी एडमिशन ले सकते हैं यहाँ पे, फ्रेश कैंडिडेट्स, ठीक है। और गाइडलाइंस सब पढ़ लेते हैं, गाइडलाइंस क्या है वो सारी पढ़ लेते हैं कहीं से एक एक करके, सारी गाइडलाइंस दिखा देता हूँ एक एक करके आपको, ठीक है। Desirous candidate must registered at UGC mop up in the with a valid email ID. तो गाइस यहाँ पे आपको यूजीसी में ना मॉपअप इंडेक्स पीएचपी ये मतलब बता देता हूँ, ये भी बता देता हूँ कहाँ रजिस्टर करना होगा। देखो गाइस यहाँ पे क्या होगा, आपको इधर रजिस्ट्रेशन करनी पड़ेगी। यहाँ पे ये जो लिंक इन्होंने रिलीज़ करी है ये अभी तो वर्क नहीं कर रही, जैसे ये वर्क करनी स्टार्ट हो जाएगी मैं बता दूंगा आपको कैसे करना है। अभी तो ये वर्क ही नहीं कर रही इन लोगों की लिंक, जैसे ये वर्क करना स्टार्ट कर देगी मैं बता दूंगा आपको, और उस पर कैसे रजिस्टर करना है वो भी बता दूंगा, ठीक है। Candidates who are already admitted to any program or colleges of the university on the basis of CUET score, ठीक है, the CSAS platform will not be able to apply. जो बच्चों का पहले ही कहीं एडमिशन हो चुका है वो बच्चे अप्लाई नहीं कर सकते यहाँ पे। CSAS platform will be suspended during mop up round. तो गाइज ये वाला जो प्लेटफॉर्म है CSAS वाला वो सस्पेंड हो जाएगा, मतलब बंद हो जाएगा वो, ठीक है, वो बंद कर दिया जाएगा। To seek admission in mop up round the candidate must follow the following registration step, ठीक है। ये स्टेप होगा गाइस, आप देख सकते हो रजिस्टर्ड ये वाली ये वाली वेबसाइट पे रजिस्टर करना पड़ेगा आपको, वो भी वीडियो मेरे चैनल पे आएगी, सब्सक्राइब करके रखना, ठीक है, मैं बता दूंगा कैसे करना है, ठीक है। फ्राइडे शाम को पाँच बजे से स्टार्ट होगा और ये ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ सितंबर, मतलब ज़्यादा दिन नहीं दिए इन्होंने, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, दो ही दिन, तीन दिन दिए हैं इन लोगों ने रजिस्टर करने के लिए। तो ये रजिस्ट्रेशन करनी पड़ेगी अगर आपको एडमिशन लेना है मॉपअप राउंड में, ठीक है। तो ये रजिस्ट्रेशन होगी। इसके बाद के और रूल्स देख लेते हैं। एक बी वाला रूल रह गया यहाँ पे, कंप्लीट योर प्रोफाइल। यहाँ कंप्लीट आपको अपनी प्रोफाइल कंप्लीट करनी है, वो देख लेते हैं। यहाँ पे कंप्लीट करनी पड़ेगी पूरी प्रोफाइल वहाँ पे, ठीक है। Ensure that marks will, that the marks filled in the academic detail sections are correct. Only the candidate who have pass twelfth will be considered. Guys इसका, इस लाइन का मतलब ये निकलता है कि आप ट्वेल्थ के बेसिस पे भी ले लिए जाओगे एडमिशन, ठीक है। After completing the registration the candidate must log in to their dashboard and select the program and colleges in which they are interested in between 5 P M Monday and thirty, thirty September till ये आपको टू अक्टूबर तक ये मतलब कॉलेजेस प्रोग्राम आपको सेलेक्ट करने पड़ेंगे मॉपअप राउंड में भी। तो गाइज इसका मतलब मुझे यहाँ इस लाइन से ये लग रहा है कि शायद प्रेफरेंस शीट का फिर से वही कोई झोलमोल आएगा जो प्रेफरेंस शीट बनाने वाली सिस्टम होगा मॉपअप राउंड में भी। Wait for the approval from the college and pay the fees to complete the admission. Last date of the payment of the fees is till, ये तो अभी देखो गाइज ये लास्ट डेट और फर्स्ट डेट बताई है इन लोगों ने, और डी वाले पॉइंट का कोई क्लैरिफिकेशन मेरे को पोर्टल देख के ही होगा, because वहाँ से क्या आपका ऑपरेशन रहेगा, लाइक पोर्टल को अप्लाई करना है, कैसे करना है, वो सारी चीज़ देखने वाली होगी ना मॉपअप राउंड में। तो while registering on the mop up round admission post, admission portal, candidate must ensure their documents are valid and updated. तो गाइस अपडेटेड रखना डॉक्यूमेंट्स में कोई गलती मत कर देना, नहीं तो भाई ये लास्ट चांस है, इसके बाद ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। और द कॉलेज में ask for the relevant document as deemed appropriate for the candidate at the time of admission. तो एडमिशन के टाइम पे भी आपके से डॉक्यूमेंट मांगे जा सकते हैं जो कि ओरिजिनल मांगे जाएंगे, ठीक है। At the time of granting admission college will check the minimum eligibility criteria, ठीक है। बी ओ आई और CSAS UG का पोर्टल दोनों चेक करेंगे वो लोग, ठीक है। At the time of taking admission an undertaking must be submitted by the candidate that he or she is not admitted in any college. किसी और कॉलेज में एडमिशन नहीं होने चाहिए आपका। No admission will be granted on the basis of undertaking of the time extended. मतलब अगर आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं है और आप एक्सटेंड टाइम एक्सटेंशन मांगते हो तो आपको कोई एडमिशन नहीं दिया जाएगा। आपके पास डॉक्यूमेंट होना चाहिए और टाइम नहीं दिया जाएगा। No admission shall be done on the basis of supernumerary quota except P W B D. P W B D valid है यहाँ पे। Admission fees will be taken through mop up round portal. तो गाइस पोर्टल से ली जाएगी एडमिशन फ़ीस आपको, ठीक है। Display of the vacant seat of shortlisted colleges and programme, ठीक है। फाइव पी एम इतने सितंबर से स्टार्ट हो जाएगा, मतलब शाम को पाँच बजे सत्ताईस सितंबर से स्टार्ट हो जाएगा और सत्ताईस सितंबर से उनतीस सितंबर तक रजिस्ट्रेशन चलेगा। Candidate to apply colleges and programme, तो आपको अप्लाई करना पड़ेगा पोर्टल पे ही जाके, and select the colleges and grant admission. Last date of payment of the fees, तो गाइस ये सत्ताईस सितंबर से लेकर छः अक्टूबर तक चलेगा इसका पूरा सिस्टम, ठीक है। और इसमें candidates are advise to visit the admission website as concerned website the process and updated update related admission. तो गाइस ये आपको विजिट करनी पड़ेगी वेबसाइट डेली, ठीक है, ये पूरा प्रोसेस है। अब गाइस इसके हम वेकेंट लिस्ट पे चलते हैं, जो वेकेंट लिस्ट रिलीज़ हुई है जितना जल्दी हो सके मैं बता देता हूँ। इसमें कितने कॉलेजेस हैं, कितनी सीट्स है। भगिनी निवेदिता, अदिति महाविद्यालय, कालिंदी कॉलेज है, लक्ष्मीबाई कॉलेज है और P G D A V college है, शहीद राजगुरु कॉलेज है, श्याम श्यामलाल कॉलेज है और गाइस श्यामलाल श्याम श्यामा प्रसाद मुखर्जी कॉलेज है, ठीक है। और कितनी सीट्स वो भी बता दें तो स्वामी प्रसाद स्वामी श्रद्धानंद कॉलेज है, विवेकानंद कॉलेज है, जाकिर हुसैन कॉलेज है। तो ये सारी सीट्स हैं। अब बात कर लेते हैं कितनी इसमें कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, वो आपको जैसे ये लिंक होगी इस पर क्लिक करना, जब ये ओपन हो जाएगी तब मैं आपको अपने आप बता दूंगा। अब ये वेकेंट लिस्ट सीट कितनी बाकी है वो देख लेते हैं एक बार, उस पर देख लेते हैं गाइस, ठीक है। ये वेकेंट सीट कितनी बाकी है, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं ये वेकेंट सीट बाकी है। तो यहाँ पे नीचे एच डी में कर लो, एच डी में यहाँ पे नीचे सम दिखाई दे रहा है, four thousand seven hundred fifty nine seats बाकी हैं अभी तक, देख सकते हो यहाँ पे four thousand seven hundred fifty nine seats. तो गाइज़ ये आपकी टोटल सीट्स बाकी हैं इसमें, और कौन-कौन से प्रोग्राम में बाकी हैं वो यहाँ आप देख सकते हो कितने प्रोग्राम यहाँ पे हैं। मैं आपको फ़िल्टर करके एक बार दिखा देता हूँ सारे प्रोग्राम, ठीक है। एडवर्टाइजिंग, सेल्स, इकोनॉमिक्स और मैथ्स में इसमें सीट्स बाकी है, कंप्यूटर एप्लीकेशन, इकोनॉमिक्स, इंग्लिश, ठीक है, ये ये कोर्सेज बाकी हैं, देख सकते हो। यहाँ फिल्टर में सब पता चल जाता है ना। बीएससी की भी सीट्स खाली हैं, बीएससी की कितनी सीट्स हैं, बीएससी में भी सीट्स खाली हैं, बीए में भी सीट्स खाली है। बीकॉम में देख लेते हैं, बीकॉम में है भी कि नहीं है, बीकॉम देख लेते हैं पहले, ठीक है। बीकॉम की कितनी सीट्स खाली हैं वो देख लेते हैं। बीकॉम में ज़्यादा नहीं, फाइव सेवेंटी थ्री सीट्स खाली हैं, ठीक है। Aditi Mahavidyalaya, Bhagini Nivedita, Lakshmibai college, P D J B college, Shyama Prasad Mukherjee college, Swami Shraddhanand, Vivekananda और जाकिर हुसैन, इन्हीं में सीट्स खाली हैं गाइस। तो अब बात कर लेते हैं कौन कौन से अदर कोर्सेज हैं जिसमें सीट्स खाली होंगी, वो बात कर लेते हैं। तो गाइस यहाँ पे अब बात करते हैं बीए की, बी डॉट ए, ठीक है। बीए में कितनी सीट्स खाली हैं वो सारी यहाँ पे लोड हो जाएंगी, एक एक करके देख लेते हैं। बीए में टोटल यहाँ पे सीट्स खाली हैं twenty eight, twenty eight hundred fifty one. तो गाइस ये बीए में सीट्स खाली हैं इतनी टोटल, ठीक है। यहाँ फिलासफी और वो सब चेक कर लेना आप। और बीएससी की देख लेते हैं गाइस एक बार, बीएससी की कितनी खाली है वो सारी देख लेते हैं एक बार, बीएससी की चेक कर लेते हैं।
बीएससी की यहाँ पे सारी लोड हो चुकी हैं सीट्स। अब बीएससी की यहाँ पे 1321 सीट्स खाली हैं टोटल अभी तक इन कॉलेजेस में, ठीक है। ये आपके सामने लिस्ट दिखा दी मैंने। तो अभी तक सारे कॉलेजेस की लिस्ट निकल चुकी है, यहाँ पे देख सकते हो। इससे हमें एक टोटल ओवरव्यू मिल जाएगा, ठीक है, आपको आसानी हो जाएगी समझने में यहाँ पे। और टोटल सीट्स जितनी खाली हैं 4759 सीट्स खाली हैं टोटल। तो गाइस यही कुछ था, और मॉपअप राउंड की सारी अपडेट्स लेने के लिए चैनल को Subscribe ज़रूर रखना। तो यही कुछ था वीडियो में। इसके रिगार्डिंग अगर आपकी कोई क्वेरी कमेंट सेक्शन आपके लिए हमेशा ओपन।
अगर आप दिल्ली यूनिवर्सिटी से रिलेटेड कोई भी दिक्कत फेस कर रहे हो एंड आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही है, आपको अपने डाउट सॉल्यूशंस करवाने हैं, तो गाइस आप मुझे टेलीग्राम और इंस्टाग्राम के थ्रू कनेक्ट कर सकते हो। टेलीग्राम से आपको कैसे कनेक्ट करना है, टेलीग्राम अपना ओपन करना है, अपने फ़ोन में टेलीग्राम इंस्टॉल करना एंड अपने टेलीग्राम के सर्च बार में लिखना दिल्ली यूनिवर्सिटी, और ये जो सबसे ऊपर ग्रुप आएगा इसको ज्वाइन कर लेना, यहाँ पे मैं आपको मिल जाऊँगा। और अगर आप मुझे टेलीग्राम पे नहीं ढूंढ पाते हो तो इंस्टाग्राम से भी कनेक्ट हो सकते हो मेरे से, because university updates अब इंस्टाग्राम पे भी है। ये रही मेरी इंस्टाग्राम की आईडी गई।